हम इस वीडियो में करेंगे क्लास 10 हिंदी इसपर्ष भाग 2 का पार्ट 3 बिहारी लाल के दोहे के प्रशन उत्तर तो चलिए प्रशन उत्तर शुरू करते हैं नेमलिखित प्रशनों के उत्तर दीजिए तो पहला प्रशन है छाया भी कब छाया ढूंडने लगती है तो इसका उत्तर है जेड के महीने प्रचंट गर्मी होती है सूरज की तेज केड़ों से धर्ती जलने लगती है कहीं भी छाया दिखाई नहीं देती है ऐसा लगता है मानो छाया भी छाया ढूंड रही है प्रशन दो बिहारी की नाइका ये क्यों कहती है कहिए सबू तेरो हियो मेरे हे की बात इस पश्ठ कीजिए तो इसका उत्तर है बिहारी की नाइका कपकपी और स्वेद के कारण कागस पर संदेश नहीं लिख पाती है किसी और से संदेश भिजवाने में उसे लजजा आती है शरमाती है इसलिए वह कहती है कि विरहा यानि जुदाई की इस अवस्था में इसके और उसके प्रिये की हालत समान से है एक जैसी है इसलिए अपने हृदय से उसका हाल समझ जाएंगे यानि अपने हिर्दय पर हांत रखेंगे तो आप मेरे हिर्दय का हाल समझ जाएंगे तीसरा सच्चे मन में राम बसते हैं दोहे के संदर बनुसार इश्पष्ट कीजिए तो इसका उत्तर है बिहारी का कहना है कि माला जपने और तिलक लगाने जैसे बाहे आडंबरों से किसी को इश्वर की प्राप्ती नहीं होती जिस व्यक्ति का हिर्दय इश्व, द्वेश, छल, कपट, वासना आदि से मुक्त और स्वच्च होता है उसी के मन में राम यानि इश्वर का वास होता है प्रशन 4 गोपियां श्री कृष्ण की बासरी क्यों छुपा लेती हैं तो इसका उत्तर है गोपियां श्री कृष्ण से बाते करना चाहती है वे कृष्ण को रिजाना चाहती है परंतु कृष्ण जी को अपनी बासरी बेहत प्रिये है वे सदेव उसमें ही व्यस्त रहते हैं इसलिए उनका ध्यान अपनी और आकरशित करने के लिए गोपिया श्री कृष्ण की बाश्री को छिपा देती है प्रश्न पांच बिहारी कवी ने सभी की उपस्थती में भी कैसे बात की जा सकती है इसका वर्णन किस प्रकार किया है ये अपने शब्दों में लिखिए जा सकती है नायक सभी के सामने नायका को इशारे से मिलने को कहता है नायका भी इशारे से मना कर देती है उसके मना करने के भाव पर नायक रीज जाता है यानि मोहित हो जाता है जिससे नायका खीज उठती है यानि बनावटी गुस्सा दिखाती है दोनों के नेत्र मिलते है जिससे नायक प्रसन्य हो जाता है और नायका की आँखों में लज्जा आ जाती है परशन खा भाव इसपष्ट कीजिए तो ये पहला है कि मनो नील मनी सैल पर आतपू पर्यो प्रभात इसका उत्तर है इस पंक्ती में श्री कृष्ण की तुलना नील मनी परवत से की गई है उनके आलोकिक सौंदर्य को देख कर ऐसा प्रतीत होता है मानो नील मनी परवत पर प्राता यानि सुभा के समय सूर्य की धूप फैली हो दूसरा है जगदू तपवन सो कियो दीरक दाग निदाग तो इसका अर्थ यानि इसका भाव इस प्रकार होगा बिहारी जी ने इस पंक्ती में बताया है कि ग्रीश्म रितू की प्रचंडिता से पूरा जंगल तपवन बन गया है इस मुसीबत की घड़ी में सब जानवरों की दुश्मनी खत्म हो गई है साप, हिरन और सिंग सभी गर्मी से बचाओ के लिए मिरजुलकर रहने लगे हैं कभी ने शिक्षा दी है कि हमें भी विपत्ती की यानि मुसीबत की घड़ी में मिरजुलकर उसे निप्टाना चाहिए तीसरा है जब माला जपने और छापा तिलक लगाने जैसे बहरी आडंबरों से इश्वर की प्राप्ती नहीं होती है ये सारे काम व्यर्थ हैं, बेकार हैं राम यानि इश्वर का वास उसी व्यक्ती के मन में होता है जिसका हिदय इश्य, द्वेश, छलकपट, वासना, आदि से मुक्त होता है और स्वच्छ होता है तो ये तो हो गया इसके प्रशनुत्ता और इसके जो दोहे हैं उसके अर्थ का वीडियो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देदू ही तो आप वहां से देख सकते हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल फॉर न्यू अपडेट्स थैंक यू पसंद आया है तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें